मतलब अब वर्तमान में पूरे राजस्थान में कितने पद खाली है उसके बारे में बात करेंगे। देखो तीन सौ अड़सठ आरटीआई में खुलासा हो चुका है, नए मुख्यालय बन रहे, तो एक तो तीन सौ अड़सठ ये खाली है, प्लस पच्चीस सौ छियासठ पद चल रहे थे रिक्त, उनमें से तेईस सौ नवासी क्या हो गए, भर गए, भर गए। तो यहां पर बचे एक सौ सतहत्तर। तो आज की कंडीशन में एक सौ सतहत्तर पद क्या है, रिक्त है। ये तो स्वीकृत हो गए, प्रक्रियाधीन है, ये है रिक्त पद। कृषि विभाग में ये चल रहे हैं रिक्त पद। अब बताओ कौन से पद खाली है? कृषि विभाग खुद कह दिया भाई कुछ नहीं है मामला, यही है। अब देखो कौन से पद है। अब अगले महीने में एक सौ चौहत्तर पदों पर, एक सौ चौहत्तर पदों पर डीपीसी आएगी। डीपीसी मतलब आप समझ पा रहे हो ना, एक सौ चौहत्तर पदों पर कृषि पर्यवेक्षक से सहायक कृषि अधिकारी में प्रमोशन किया जा रहा है। और वो आपको पता ही है, क्योंकि सहायक कृषि अधिकारी की, सहायक कृषि अधिकारी डबल AO की जो पोस्ट होती है उसमें नियम है पचास परसेंट तो क्या पचास परसेंट पद तो आरपीएससी से भरने होते हैं और पचास परसेंट जो पद होते हैं वो प्रमोशन, प्रमोशन करना पड़ता है विभाग के कृषि पर्यवेक्षकों का। तो भाई जी एक सौ छिहत्तर पदों पर वर्तमान में सहायक कृषि अधिकारी की भर्ती जो कि दो हज़ार अठारह के अंदर आई थी, वो भर्ती माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय के अधीन है और आरपीएससी में मात्र इंटरव्यू बचा हुआ, मात्र इंटरव्यू बचा हुआ है। तो हो सकता है अगले महीने मतलब अप्रैल महीने में उनका फैसला हो चुका है। तीनों भर्तियों के अंदर, तीनों भर्तियों में आपको पता भी कोर्ट का फैसला आ गया था और उसके परिणाम को रद्द कर दिया गया, क्योंकि अब एकेडमिक नंबर भी जुड़ेंगे तो वो पंद्रह या बीस दिन में सहायक कृषि अधिकारी का परिणाम आ जाएगा, इंटरव्यू होगा और वो एक सौ छिहत्तर पदों पे अब विभाग जल्द ही अगले महीने में डीपीसी लिस्ट निकाल रहा है। मतलब कृषि अभी ये लोग कृषि पर्यवेक्षक है और अब इनको सहायक कृषि अधिकारी बना रहे, तो भाई ये पद भी खाली हो गए कृषि पर्यवेक्षक के, ये पद वर्तमान में रिक्त चल ही रहे हैं, तीन सौ अड़सठ मुख्यालय सर्जित हो ही रहे हैं। और अभी लास्ट की बात करो, एक सौ उनतालीस पद, एक सौ उनतालीस व्यक्ति है ना इकतीस अप्रैल तक रिटायर्ड हो रहे हैं कृषि पर्यवेक्षक, जो दो हजार, जो जिनकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ इकसठ बासठ थी, एक सौ उनतालीस। आप सोचो जो सत्तानवे वाली सॉरी नवासी वाली जो भर्ती के लोग थे वो सब रिटायर्ड हो रहे। तो ये पद क्या हो गए रहे, ये खाली है आज की कंडीशन में, मतलब आगामी तीस दिनों में ये पद क्या है, खाली है। और अब कल चल रही है अप्रैल, आप सभी को पता है इस साल और नए मुख्यालय सर्जित कर सकता है, पदों की स्वीकृति दे सकता है, क्योंकि नए सेशन का कार्य एक अप्रैल से प्रारंभ होगा, नया सेशन चलेगा, तीस मार्च इकतीस मार्च तक पूरा सेशन खत्म हो जाता है। और अब नया सेशन, मतलब आगामी प्लानिंग तैयार की जाएगी अप्रैल महीने में आपकी भर्ती के लिए। विभाग को ज्ञापन भी दिया जाएगा, कृषि मंत्री से रिक्वेस्ट भी की जाएगी कि आप नए मुख्यालय और सर्जित कर दो या कृषि पर्यवेक्षक के जो पैंसठ सौ बताए थे आपको पदों को सर्जित कर दीजिए, ताकि विद्यार्थियों के लिए और 200-400 पद और ऐड हो जाए तो भर्ती अतिशीघ्र आ जाए और जल्दी आएगी। लेकिन अगर आपकी सोच ये है कि कृषि पर्यवेक्षक की कोई 2000 पदों में भर्ती आएगी तो ये गलत अफवाह है, इस पे आप ध्यान नहीं दीजिए। तेईस सौ नवासी पदों की जो अभी लास्ट वाली भर्ती थी वो कृषि विभाग के इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती थी। इतनी बड़ी भर्ती कभी भी नहीं आएगी मेरे हिसाब से। बात करें, देखो ये जो पद है ये आप इसको कैलकुलेट करो कितने पद हुए। हाँ, और इनके अलावा छह, छह पद और कृषि पर्यवेक्षक के अभी लास्ट के चार महीने में, लास्ट के चार महीने में छह कृषि पर्यवेक्षकों की मौत हो चुकी है, जो कृषि पर्यवेक्षक पद पे कार्यरत थे और भगवान उनके साथ गलत किया, कोई बीमार होके मर गया, कोई एक्सीडेंट की वजह से मर गया। और मेरा भी एक दोस्त था झालावाड़ का और बहुत ही दर्दनाक मौत हुई उनकी। तो दो मैंने दोस्त खोए हैं, मतलब मेरे साथी खोए हैं जो कृषि पर्यवेक्षक थे झालावाड़ और भीलवाड़ा से। दोनों कृषि पर्यवेक्षकों की दिवंगत आत्मा को एएसपी परिवार की ओर से शांति प्रदान मिले। खैर उनको टाइम हो गया, लगभग सवा महीने के लगभग टाइम हो गया। तो छह पद कितने हो गए, कोई आठ सौ अट्ठावन बता रहा, कोई आठ सौ चौसठ। बिल्कुल ये आठ सौ चौसठ पद ये समझिए आज की कंडीशन में आपके लिए कृषि पर्यवेक्षक के लिए खाली है। अब बात करें, अपन अप्रैल महीने में प्लानिंग करेंगे और कृषि विभाग पर थोड़ा बहुत दबाव बनाया जाएगा कि आप अतिशीघ्र भर्ती निकालिए, हजार बारह सौ पदों पर भर्ती निकालने के लिए प्रयास करेंगे। साथ में मैं आपको बता दूं, अभी हाल ही में सॉरी बीकानेर यूनिवर्सिटी ने भर्ती निकाली, कुछ यूनिवर्सिटी अभी जल्द जारी कर देगी। तो जोबनेर यूनिवर्सिटी की सबसे बड़ी भर्ती आएगी कृषि पर्यवेक्षक की, लगभग तिरसठ पदों के लगभग अनुमानित है, मैं ऑथेंटिक डाटा नहीं बता रहा, और आपको आगामी कुछ दिनों में ही मिल जाएगी वो भर्ती। सबसे बड़ी भर्ती होगी यूनिवर्सिटियों के अंदर, पांचों यूनिवर्सिटियों में सबसे बड़ी भर्ती जोबनेर यूनिवर्सिटी की होगी। और साथ में टीए की भर्ती, टेक्निकल असिस्टेंट, जिसमें बीएससी एग्रीकल्चर योग्यता मांगी गई है, उसकी भी भर्ती जोबनेर यूनिवर्सिटी द्वारा जल्द जारी हो जाएगी। मेरी तीन चार बार टेलीफोनिक वार्ता भी हो चुकी है, टेलीफोन पर यही बताया जाता है कि बहुत जल्द हम जारी करने वाले हैं। राज्यपाल से फाइल अनुमोदित होने के लिए गई है, क्योंकि यूनिवर्सिटियों का मामला राज्यपाल के अधीन होता है। तो जब भी जयपुर राज्यपाल, राज्यपाल निवास से वो फाइल अनुमोदित हो जाएगी, वहां भेजी जाएगी जोबनेर, तो विज्ञप्ति अतिशीघ्र जारी हो जाएगी और कुछ ही दिनों में आपको ये खुशखबरी आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप निश्चिंत रहिए। रही बात, कोई विद्यार्थी कह रहा कि वो मतलब कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती 2022 में नहीं आएगी, तो ये एक अफवाह है। कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती आप सभी को पता है लगभग डेढ़ साल के लगभग 18 महीने का समय बचा है राजस्थान सरकार, जो कांग्रेस सरकार है उसका कार्यकाल होने में, और हर भर्तियां मार्च से पहले भर्ती संभावना है 100% आएगी, क्योंकि अगले जो बजट आएगा मार्च में उसकी घोषणाएं लगभग लगभग धरातल पर उतर नहीं पाती है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हर विभाग में भर्तियां ला रहे हैं। तो मुझे पता है, अनुमान है अप्रैल महीने में जितने भी विभागों में जितने भी पद खाली है, कृषि मंत्री द्वारा और मुख्यमंत्री द्वारा सब विभागों में जितने पद खाली है उनकी सूचनाएं ली जाएगी और जल्दी आपको सितंबर अक्टूबर माह के लगभग अनुमानित आपको विज्ञप्ति जारी होने की संभावना लग रही है। लेकिन किसी स्टूडेंट, अगर कोई स्टूडेंट पूछे कि सर महीने 20 दिन में आ जाएगी, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मेरे मतानुसार 30 सितंबर तक कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती जारी नहीं होगी। फिर आपको बता दूं, आप ये ना सोचे कि मेरे कहने से ऑफलाइन कोचिंग कर ले, कोई ऑनलाइन कर ले, साहब आपने एक महीना बताया था। मैं आपसे वादा कर रहा हूं, मैं एक संस्था प्रधान भी हूं और मेरा मकसद आपकी भावनाओं को आहत करना नहीं है, क्योंकि मैं किसी को ये नहीं करा कि आप एएसपी कोचिंग में पढ़ने आए, आप ऑनलाइन के लिए कोर्स खरीदे। मेरा मकसद ये है आपको सही सूचना देना, आप अपने निस्वार्थ भाव के साथ ये डिसीजन ले कि आपको करना क्या है। लेकिन मेरे मतानुसार भर्ती आएगी, अतिशीघ्र आएगी और अच्छे पदों पर प्रयास करेंगे हम, हम भी मिलकर और आप सब मिलकर कि थोड़ा बहुत पदों में इंक्रीज हो सके। मतलब आप आज आपके सामने आठ सौ चौसठ पद खाली है और पिछली भर्ती भी आपने देखी होगी 832 पदों पे जारी हुई थी। धीरे धीरे सरकार पदों को बढ़ाती रही, तो ऐसा काम हो सकता है क्योंकि 2000 अब जो नया सेशन चल रहा है 1 अप्रैल से, मतलब कल से, तो उसमें भी तो पद इस साल के तो बढ़ाएंगे नहीं, स्वीकृति भी होगी, वित्तीय स्वीकृति मिलेगी, कितने पदों में मिलेगी उसकी संपूर्ण जानकारी नेक्स्ट आरटीआई में मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। लेकिन ध्यान रखिए 30 सितंबर तक कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती जारी नहीं होगी। आप अपने सह विवेक से 30 सितंबर बाद में कभी भी भर्ती जारी हो सकती है और शत प्रतिशत भर्ती जारी होगी। आप ये ना कहे कि आपने बोला है, ये सिर्फ एक अनुमानित आंकड़ा है।